विश्व के प्रमुख झील से संबंधित है। जानेंगे कि विश्व में कौन-कौन सी झीलें हैं और वो क्यों प्रसिद्ध है। साथ ही इस जो है वीडियो को मैं गूगल अर्थ और मैप के माध्यम से समझाऊँगा, जिससे कि आपको एक बार ये टॉपिक क्लियर हो जाए तो भविष्य में क्वेश्चन किसी प्रकार से दे, आप क्वेश्चन को गलत ना करें और साथ ही इसमें किसी आपको ट्रिक की जरूरत ना पड़े। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक बार वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर के और बेल आइकन को जरूर दबा दें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विश्व के प्रमुख झील, सबसे पहले जानते हैं कि झील होता क्या है। तो झील एक ऐसी जलराशि है जो चारों ओर असल खंडों से घिरी रहती है। यानी अगर हम झील की बात करें तो झील जो होता है एक जलराशि होता है, यानी जल का एक जो है विशाल संग्रह होता है जो चारों ओर जमीन से घिरा होता है, उसको हम झील कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं झीलों के प्रकार। झीलों के प्रकार जो है यहाँ पे उत्पत्ति लिखा है, उत्पत्ति के साथ अन्य प्रकार भी मैं आपको बताऊंगा। तो उत्पत्ति के आधार पर देखें तो दरार घाटी या भ्रंश दरारी झील होती है जो कि भू संचालन द्वारा निर्मित होती है। दूसरा क्रेटर झील होती है जो कि ज्वालामुखी निर्मित झील होती है। तीसरा गोखुर झील होती हैं जो नदियों द्वारा निर्मित होती हैं। और चौथा लैगून झील होती हैं जो समुद्रों द्वारा समुद्रों पर बनी रहती हैं। और पांचवा जो होता है डेल्टाई झील, यानी जो नदियों द्वारा ही निर्मित की जाती हैं। साथ ही झीलों को जो है बनावट के आधार पर भी बांटा गया है, जिसमें दो प्रकार के झील बनाए गए हैं, जिसमें प्राकृतिक झील होता है और दूसरा कृत्रिम झील। और तीसरा जो है झीलों को जल के आधार पर भी दो रूपों में बांटा गया है, जिसमें आप देखते हैं खारे पानी की झील और मीठे पानी की झील। तो चलिए झीलों के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले देखते हैं कैस्पियन सागर। नौ असल झील है, इसका मतलब है ये जो है भू संचालन के कारण निर्मित है। तो देखते हैं कि कैस्पियन सागर के बारे में क्या-क्या पॉइंट है। तो विश्व की सबसे बड़ी झील है। एक बार मैं आपको मैप से पूरा क्लियर करा दूं, उसके बाद सारे पॉइंट आपको ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगे। तो चलें एक बार मैप पे देखिए, थोड़ा सा मैं आपको कैस्पियन सागर की लोकेशन दिखाता हूं। देखिए ये वाला जो हिस्सा है यही आपका क्या है, कैस्पियन सागर। ये वाला हिस्सा जो है यही है आपका कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर देखिए किन किन से घिरा है, तो ये जो बहुत बड़ा क्षेत्र दिख रहा है ये रूस है, दूसरा ये जो है कजाकिस्तान है, और ये जो है आपका ये वाला ये, ये मतलब इससे जुड़ा है, यानी जो ग्रीन वाले से जुड़ा है यही आपका तुर्कमेनिस्तान है, और ये ईरान है, और ये अजरबैजान है। इतने जो है देशों से जो घिरा हुआ झील है उसी का नाम है कैस्पियन सागर। साथ ही इसमें जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है, इसलिए ये खारे पानी की झील है। ठीक है, और खारे पानी की झील भी है और विश्व की सबसे बड़ी झील भी है। चलें अब एक बार इसको देख लेते हैं अच्छे से, इसके पॉइंट को।
पॉइंट को एक बार समझ लेते हैं। विश्व की सबसे बड़ी झील। दूसरा, अगर आगे बढ़ें इसके पॉइंट के बारे में तो क्या हो जाएगा, इसको देख लेते हैं एक बार। दूसरा पॉइंट, विश्व में खारे पानी की सबसे बड़ी झील रहती है, क्योंकि खारे पानी की झील का मतलब जिसमें जल की निकासी की व्यवस्था नहीं होती उसे खारे पानी की झील कहते हैं। अगला पॉइंट देखें तो अगला पॉइंट जो है आपका एशिया और अफ्रीका की सीमा बनाती है, क्योंकि जो है ये मतलब इस झील के क्या है पूर्व साइड में एशिया है और जो है अफ्रीका यहाँ पे गलती से लिख दिया गया, एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है, ठीक है, एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है। और झील की सीमा रूस, अजरबैजान, कजाकिस्तान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान से लगती है, मतलब इतनी सीमा क्या है इनसे लगती है। और बात करें तो यूराल नदी और वोल्गा नदी, ये वोल्गा नदी जो है यूरोप की सबसे लंबी नदी है और यूराल नदी जो कि एशिया और एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है, दोनों नदियों का जल इसी कैस्पियन सागर में गिरता है। ओके, तो ये आपको क्लियर हो गया। एक बार मैं आपको गूगल अर्थ से एक बार दिखा दूं इस झील के बारे में, आप देख लें थोड़ा सा, उसके बाद जो है ये टॉपिक को क्लियर करते हैं। चलें देखें, देख लें अच्छे से। देखिए यही आपका है कैस्पियन सागर, ये जो झील दिख रहा है यही है कैस्पियन सागर। ये दिख रहा है अजरबैजान लिखा है, तुर्कमेनिस्तान लिखा है, कजाकिस्तान लिखा है और ये जो बड़ा सा है ये है रूस आपका। तो ठीक है, इन सबसे इसकी सीमा लगती है और ये बगल में आपका भारत है। ठीक है, आगे बढ़ें, चलें अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरी झील की बात करें। दूसरी झील है आपकी सुपीरियर झील। कौन सी झील है दूसरी? तो ये सुपीरियर झील है। सुपीरियर झील क्या है? ये हिमानी निर्मित झील है। दूसरी इसकी बात करें एक पॉइंट के बारे में तो विश्व की दूसरी सबसे बड़ी झील है, यानी विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी थी? तो विश्व की सबसे बड़ी झील थी कैस्पियन सागर। ये विश्व की दूसरी सबसे बड़ी झील है। साथ ही विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। अगर बात किया जाए कि पूरे विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन है, तो यही आपका कौन है? सुपीरियर झील है। आगे बात करें, कनाडा और अमेरिका की सीमा बनाती है। थोड़ा सा एक बार इसको भी देख लें एक बार अच्छे से, देखते हैं, इधर से आइए फिर आपको ये दिखा दूं। ये देखिए, ये वाला जो झील दिख रहा है, ये बड़ा सा झील, यही झील है आपका कौन है? सुपीरियर झील है। तो सुपीरियर झील देख रहे हैं, ये क्या है? आ, मीठे पानी की झील है, क्योंकि मीठे पानी की इस झील का पानी इस झील में आता है, इस झील लेक।
देखिए कहाँ पे सुपीरियर लेक, एक बार देख लें इसको। इस तरीके से अगर आप समझे रहेंगे तो आप कभी भूलेंगे नहीं। देखिए यही है आपका सुपीरियर लेक जिसको मैं अभी आपको दिखा रहा था। सुपीरियर ये है, मिशिगन ये है, ह्यूरन ये है और जो है ईरी ये है, ओंटारियो। यही पाँच झील जो है ये है ग्रेट लेक्स का निर्माण करती हैं, ठीक है। और साथ ही इसके ऊपर कौन है, तो इसके ऊपर जो है आपका पता है कि कनाडा है और नीचे कौन है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, ठीक है। क्लियर। आगे बात करें, अब चलते हैं, चलते हैं आगे बात करते हैं। सुपीरियर एवं चार अन्य झील मिशिगन, ह्यूरन, ईरी, ओंटारियो मिलकर ग्रेट लेक्स का निर्माण करती है। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि ग्रेट लेक्स कहाँ है, तो बता दीजिएगा कि यह उत्तरी अमेरिका में जो है पाँच झीलों का एक समूह है, ठीक है। बात करें आगे अब, अब देखिए विक्टोरिया झील, देखते हैं विक्टोरिया झील क्या है, एक क्रेटर झील है। क्रेटर झील क्या होती है, जो झील पहले ज्वालामुखी हुआ करता था, अचानक उसमें ज्वालामुखी में विस्फोट होना बंद हो गया और उसके मुँह में जल यानी उसके मुख में जो है जल भर गया और वो एक झील का रूप ले लिया, तो उसको हम लोग कहते हैं जो है क्रेटर झील, ठीक है। आगे बात करें इसमें तो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी झील है। चलिए एक बार इसको पहले देख लेते हैं, उसके बाद जो है हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। चलिए एक बार पहले मैप में देख लेते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, इसको मैंने यहाँ पे कलर भी किया है तो आप इन कलर को भी देख सकते हैं। ये देखिए यही जो है इसको बोलते हैं, ये जो आपको दिख रहा है इसका नाम है केन्या है, इसका नाम है जो है तंजानिया है, और इसका नाम है ऊपर जो दिख रहा है ये युगांडा है। युगांडा, केन्या, तंजानिया, इन सब के बीच में जो ये झील है यही झील जो है विक्टोरिया झील है। और इसी से दुनिया की सबसे लंबी जो है, दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी जो है इसी झील से अरे निकलती है। ओके, चले अब इसके बारे में पॉइंट भी देख लिया, अगल बगल की झीलों का पता चल गया, और ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। चले अब हम पॉइंट पे आते हैं। अभी मैं आपको गूगल मैप से भी दिखाता हूँ एक बार। हम्म, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी झील है, वो भी ताजे पानी की क्यों है, क्योंकि इसमें भी जल निकासी की व्यवस्था है, यानी इसका भी जल निकलता रहता है, इसलिए इस ताजे पानी की झील है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, जैसा बताया कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील यही है। विक्टोरिया एक क्रेटर झील है, क्रेटर झील बताया जिस तरीके से क्रेटर होता है वो ज्वालामुखी होता है। और विक्टोरिया झील केन्या दिखाया था, केन्या आपको तंजानिया और युगांडा के सीमा से जुड़ी है। आगे बात करें, विषुवत रेखा इसके बीच से होकर गुजरती है, अर्थात झील जो है विषुवत रेखा पर ही स्थित है। देख लेते हैं इक्वेटर पे कैसे स्थित है, एक बार उसको भी देख लेते हैं। चलें, हाँ थोड़ा सा इसको सर्च कर लेते हैं।
विक्टोरिया, लेक विक्टोरिया, एक बार इसको देख लें। ठीक है, ज़्यादा बड़ा नहीं, ज़्यादा बड़ा नहीं, ठीक, बस इसमें बहुत जूमिंग पावर होती है इसलिए थोड़ा सा समझेंगे। देखिए यही आपका जो झील है इसी का नाम है लेक विक्टोरिया, यानी विक्टोरिया झील यही है। थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं कौन से महाद्वीप पे है, तो ये अफ्रीका महाद्वीप पर है, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप यही है ना, अफ्रीका महाद्वीप पर है, ठीक है। और ये बगल में जो आपको अब दिख रहा है, अब मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए युगांडा लिखा है, और ये कौन लिखा है, केन्या, और ये कौन है, तंजानिया। तो युगांडा, केन्या और तंजानिया के बीच में ही ये झील है, और यहीं से एक नदी निकलती है, नील नदी, जो कि उत्तर दिशा की ओर बहते हुए जाके भूमध्य सागर में अपना मुहाना बनाती है। तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। चले आगे बात करते हैं, विक्टोरिया झील भी क्लियर। अब आगे की झील बात करें, ह्यूरन झील। ह्यूरन झील कौन है? ये हिमानी निर्मित झील है, मतलब ये भी सुपीरियर झील के समान ही है। विश्व की चौथी सबसे बड़ी झील, तीन तक हो गया, अब चौथी सबसे बड़ी झील यही है। ह्यूरन एक मीठे पानी की झील है। क्योंकि मीठे पानी की झील है क्योंकि इसका पानी जो है ये इसमें भी निकासी की व्यवस्था है, पानी इसका भी निकलता रहता है, इसलिए ये मीठे पानी की झील है। कनाडा और अमेरिका की उत्तरी अमेरिका यानी संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा बनाती है। एक बार दिखा दूं मैं आपको, वो भी दिखा दूं, चले एक बार देख लें कहाँ पे है। तो अभी मैं हो सकता है आपको दिखाया भी हूँ, लेकिन फिर भी आप देख लें, यही वाला जो झील दिख रहा है यही आपका कौन है, ह्यूरन झील है। कौन है ये? ह्यूरन। ये आपको दिखाया था, तो ये आपका था सुपीरियर, और ये मिशिगन था, और ये ह्यूरन था। तो यही झील आपका कौन है, ह्यूरन झील है। चलो एक बार उसको उससे देख लेते हैं, गूगल अर्थ से देख लेते हैं, उसके बाद जो है आपका कॉन्सेप्ट ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चले गूगल सुपीरियर लेक ही सर्च करेंगे क्योंकि हमको वहीं के बगल में मिल जाएगा, तो बहुत ज़्यादा घूमने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चले बस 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 ठीक। यही देखिए आपका ये वाला जो झील दिख रहा है इसी का नाम क्या है, ह्यूरन झील है, ठीक है। ये आपका जो झील दिख रहा है ये आपका ह्यूरन झील, और देख रहे हैं इसमें जो है पानी की निकासी की व्यवस्था इसके थ्रू इसमें चलता है। देख रहे हैं क्या लिखा है, लेक ह्यूरन, ये झील जो है यही है। तो ये सबसे बड़ी विक्टोरिया अरे सुपीरियर है, और सुपीरियर से जो दूसरे नंबर पे जो है इसी का नाम क्या है, ह्यूरन झील है, ठीक है। और ये मीठे पानी की झील भी है। आगे बात करें, चलें थोड़ा सा और देख लेते हैं अब। अब हम्म ह्यूरन एक मीठे पानी की झील है, कनाडा और वो है संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा बनाती है, आपने देखा। और ह्यूरन और चार अन्य झील कौन कौन सा, मिशिगन, सुपीरियर, ईरी, ओंटारियो मिलकर ग्रेट लेक्स का निर्माण करती है, जैसा कि अभी हम लोग सुपीरियर के केस में देख लिए हैं। चले आगे बढ़े हम। टिटिकाका झील, ये देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट झील है टिटिकाका झील। एक बार पहले लोकेशन ही देख लेते हैं इसका, टिटिकाका को देख लेते हैं, उसके बाद जो है हम लोग बात करेंगे।
टिटिकाका कहाँ है? तो ये जो होता है ये आपके साउथ अमेरिका में है। थोड़ा सा और, और मैं जूम कर सकता हूँ, दूसरे वाले में चलूँगा गूगल अर्थ में। ये आपको जो छोटा सा दिख रहा है ना पॉइंट, ये आपका जो है इसको बोलते हैं, ये आपका कौन है? बोलिविया है, और ऊपर कौन है? पेरू। पेरू और बोलिविया के सीमा पर जो झील स्थित है इसी का नाम है टिटिकाका झील। चलिए उससे देख लेते हैं, गूगल अर्थ से एक बार देख लेते हैं। और ये देख रहे हैं कौन है, तो ये आपके साउथ अमेरिका में है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा मैं आपको गूगल अर्थ से दिखाऊं, पहले ये आप अच्छे से इसको देखें। अभी तो ये दिक्कत हो रही है इसमें, ठीक है। यही आपका झील जो है, यही आपका बैकाल झील है, और बैकाल झील कहाँ है? रूस के साइबेरिया वाले क्षेत्र में ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। और ध्यान रखेंगे ये जो है आपकी सबसे गहरी झील मानी जाती है, यानी सबसे गहरी झील कौन है? तो आपके बैकाल झील है, ओके, ठीक है। और ये साइबेरिया क्षेत्र यानी एशिया में ही स्थित है। चले आगे बात करें मराकाइबो झील। मराकाइबो झील कहाँ पे है? अगर मराकाइबो झील को एक बार देखा जाए तो इसके बारे में पहले हम लोग देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। मराकाइबो झील देखिए, आपको यही आपको झील दिखेगा। ये जो वाइट रेड कलर में दिख रहा है, ये छोटा सा ब्लॉक दिख रहा है ना, यही है आपका मराकाइबो झील है। मराकाइबो झील यहाँ पे, और ये जो है इस पूरे दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है, ओके। चलेंगे मराकाइबो के बारे में देखेंगे क्या क्या पॉइंट इसके बारे में, ठीक है। हम्म, वेनेजुएला, वो जो जगह है उसका नाम है वेनेजुएला में स्थित दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है। दूसरे पॉइंट की बात करें तो जो है अगला पॉइंट क्या है इसमें देख लेंगे। ये है मराकाइबो एक लैगून झील है। लैगून झील होने का मतलब क्या है, वो समुद्र तट के पर ही स्थित है, इसलिए क्या है एक लैगून झील है। मराकाइबो झील कैसी है, एक लैगून झील है। थोड़ा सा एक बार एक बार और कोशिश करते हैं, अगर गूगल अर्थ खुलता है तो फिर देख लेते हैं एक बार। हम्म, हो सकता है सर्च हो जाए। मराकाइबो लेक वेनेजुएला, देख लें एक बार इसको।
देखिए, बस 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 बस, ठीक। ये देखिए, यही है आपका मराकाइबो लेक है, ठीक है। ये वाला जो लेक आपको दिख रहा है ये मराकाइबो लेक है और ये समुद्र तट जो तट से जुड़ा होने के कारण क्या है, ये एक प्रकार का लैगून झील है। जैसे हमारे यहाँ उड़ीसा में जो चिल्का झील है वो भी एक क्या है, लैगून झील है। तो इसी तरीके से जो मराकाइबो है एक हमारा क्या है, लैगून झील है। कहाँ पे है? तो ये वाला जो हिस्सा दिख रहा है आपको, ये बहुत बड़ा सा जो क्षेत्र है ये किसका है? तो ये आपका वेनेजुएला का है। और यहीं पे कौन सा झील है? मराकाइबो झील है। चलिए, अगर वो वाला आपको झील दिख सकता है, टिटिकाका वाला, अरे टिटिकाका तो नहीं था, कौन सा था? बैकाल झील। एक बार देख लेते हैं, बैकाल झील को दिखा देते हैं आपको। उस समय इसका लग रहा है नेट काम नहीं कर रहा था, इस वजह से नहीं दिखा पा रहा था। ठीक है, ये देखिए जस्ट मंगोलिया के ऊपर, ये देखिए यही है, यही आपका कौन सा झील है? यही आपका है लेक बैकाल। ये जो आपको झील दिख रहा है यही है लेक बैकाल। थोड़ा सा इसको मैं कम जूम करूँ तो आपको समझ में आएगा। ये देख रहे हैं रशिया, यानी ये आपका जो मंगोलिया है, मंगोलिया के ऊपर कौन है? रशिया है, और उसी रशिया में ये झील स्थित है। ठीक है, चले दोनों झील को मैंने क्लियर कर दिया यहाँ से। अब आगे बात करते हैं, आगे बढ़े। ये खारे पानी की झील है, मराकाइबो एक लैगून झील है और साथ ही खारे पानी की झील है। खारे पानी के झील होने का मतलब अगर पानी की निकासी की व्यवस्था कई दूसरे जगह होती तब तो ठीक है, लेकिन ये क्या है, खारे पानी की झील होने का मतलब इसकी जो निकासी है वो भी समुद्र तट से है, इसलिए क्या उसमें नमक की पानी की, अरे नमक जो है, नमक की मात्रा अधिक होती है, इसलिए खारे पानी की झील है। ओके, अब वान झील की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट झील है वान झील। टर्की, टर्की जो है मैं इसे सर्वाधिक लवणता वाली झील, यानी 330% जो है सर्वाधिक, अगर पूछता है कि सर्वाधिक लवणता किस झील में पाई जाती है तो आप याद रखिएगा वान झील में सर्वाधिक लवणता पाई जाने वाली झील है। दूसरा, ये खारे पानी की झील है, जहां पे लवणता ज्यादा होगी तो खारे पानी की झील होगी। एक बार सर्च कर, एक बार देख लेते हैं वान झील को। देखिए ये आपको जो दिख रहा है ना, ये पूरा ये टर्की है। क्या है ये? पूरा टर्की है। और टर्की के बीच में जो ये झील जो दिख रहा है, यानी ईरान और जो अजरबैजान, इन लोगों के बगल में जो है ये वाला जो झील है, यही आपका कौन है? तो यही आपका जो ये है वान झील है। सर्वाधिक लवणता होने का मारा इसमें क्या है, नमक की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। ठीक, अब समझेंगे थोड़ा सा, अब गूगल अर्थ का वो ले लेते हैं, हेल्प ले लेते हैं। चलिए गूगल अर्थ, वान झील दिखा दूं आपको। ये देखिए, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ से लोकेशन दिखाते चलूं। हाँ, ये देखिए आपको दिख रहा था, ये कैस्पियन सागर था, ये काला सागर था। अब हमको ये देखिए टर्की कहाँ पे है, टर्की यही है, ठीक। टर्की का ये हिस्सा जो है यही है वान लेक। कौन है ये है, देखिए अभी यहाँ पे यही आपका जो लेक है, इसी का नाम क्या है, वान लेक। वान लेक मतलब वान झील यही है। तो वान झील जो है इस कारण होने के कारण क्या है, इसमें सर्वाधिक लवणता है और खारे पानी की झील है, क्योंकि इसमें पानी निकलने की कहीं भी व्यवस्था नहीं है, ठीक है। इसलिए ये क्या है, ये देखिए वहाँ पे लिख रहा है वान लेक है, तो यानी वान लेक को याद रखिएगा। और देखिएगा ये आपका कैस्पियन सागर से कितना छोटा है, तो बहुत छोटा है। ओके, चलें आगे बात करें, चलें अब देख लेते हैं एक बार और थोड़ा सा। हाँ, टर्की में से सर्वाधिक लवणता वाली झील है, कितना है, 330% और ये खारे पानी की झील है। अब आगे बात करते हैं लास्ट टॉपिक जो हमारा है, इसमें क्या है, मृत सागर यानी डेड सी क्या है, विश्व की दूसरी सर्वाधिक लवणता वाली झील है, उसमें लगभग 330% था और इसमें 240%, यानी इसकी लवणता क्या है, वान झील से कम है। दूसरे इसकी बात की जाए, ये विश्व की सर्वाधिक गहराई यानी लगभग 1412 फीट क्या है गहराई में, यानी समुद्र तल से लगभग 1412 फीट गहराई में स्थित है। एक बार इसको भी देख लेते हैं, मृत सागर एंड डेड सी को देख लेते हैं एक बार। आपका डेड सी कहाँ है, डेड सी देखिए यहीं पे मैंने बनाया है छोटा सा, आ, ये जो दिख रहा है ना, ये छोटा सा पॉइंट एकदम इधर ब्लू कलर और इधर रेड कलर के बीच में ये जो छोटा सा पॉइंट दिख रहा है, यही आपका कौन है, तो यही आपका जो है ये आपका डेड सी है, यानी मृत सागर है। इससे ज़्यादा जूम नहीं हो रहा है इसलिए नहीं तो जूम करके आपको दिखा देता, ठीक है। चलो आगे बात करें, हाँ आ, कौन सा लेक था, हाँ जॉर्डन और इजराइल के बीच में यही है, ये दिख रहा है जॉर्डन दिख रहा है और ये इजराइल, इसी के बीच में जो ये झील दिख रही है इसी झील का नाम है डेड, डेड सी, यानी जो है मृत सागर वाली ये झील है, ठीक है। डेड सी कहाँ है, तो ये इजराइल और जो है जॉर्डन की सीमा पर है, ठीक है। तो यानी डेड सी यहाँ पे है। ओके चले, तो ये आपका डेड सी दिख गया। अब एक जो लास्ट बचा उसको भी क्लियर कर लेते हैं। तंगनिका झील, यानी तंगनिका झील क्या है, ये अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी झील है तथा भ्रंश दरारी में स्थित विश्व की सबसे बड़ी झील है। अगर ये पूछता है अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी झील है, तब भी आप याद रखिएगा टंगनिका या तंगनिका इसको कहते हैं। और भ्रंश घाटी में स्थित विश्व की सबसे बड़ी, यानी भ्रंश, यानी भ्रंश होने का मतलब कुछ ऐसे समझ लीजिए, भ्रंश मैंने कितनी बार भी आपको बताया है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। भ्रंश का मतलब ये होता है, ये क्षेत्र ऐसे, ये वाला और ये दो पहाड़ें होती हैं और इनके बीच में काफ़ी गहराई में जब कोई झील स्थित होती है तो इसको बोलते हैं भ्रंश दरारी झील बोलते हैं। तो अगर भ्रंश दरारी झील की बात करें तो सबसे बड़ी झील है और साथ ही अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी झील है। ओके, चलें आगे बात करें, एक पॉइंट इसके बाद और देख रहे हैं। टंगनिका झील बैकाल झील के बाद दूसरी सबसे गहरी झील है, क्योंकि देख रहे हैं ये भ्रंश दरारी होने का मतलब भ्रंश में बहती है तो ये काफ़ी गहरी भी होगी, क्योंकि ऊपर ही लोग ज़्यादातर रहते हैं और ये जो है अंदर भ्रंश से बह रही है तो ये सबसे क्या होगी, दूसरी सबसे गहरी झील होगी। लेकिन बात करते हैं तो अगर ये जो भ्रंश घाटी में बहने वाली सबसे बड़ी झील है। एक बार मैं आपको तंगानिका को दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करेंगे। ठीक है, तंगानिका कहाँ है ये देखिए, ये जो दिख रहा है ना ये तंजानिया, और ये जो है आपको ये तंजानिया है और ये कांगो गणराज्य है और ये कांगो गणराज्य, इसी के बीच में जो है ये पतली सी जो लाइन आपको दिख रही है, यही पतली सी लाइन कौन सी झील है, तो यही पतली सी लाइन आपकी जो झील है उसी का नाम क्या है, तंगानिका झील है। चलिए एक बार गूगल अर्थ से देख लेते हैं, गूगल अर्थ में पूरा आपको क्लियर हो जाएगा वहाँ से। यही जो झील है आपका, इसी का नाम जो है वो है तंगानिका झील है, और ये आपका विक्टोरिया झील और ये आपका तंगानिका झील है। तो याद रखिएगा ये अफ्रीका में स्थित झील है। ठीक है, तो I hope आपको ये सारी टॉपिक।